Hi friends, welcome to Nature Treasure. This is Swati. आज हम बात करेंगे पीपल के पेड़ के बारे में। पीपल का पेड़ बहुत ही गुणकारी पेड़ होता है, इसकी मेडिसिनल वैल्यू बहुत हाई होती है और पीपल आपकी लाइफ में क्या-क्या कर सकता है ये आप सोच भी नहीं सकते हैं। नॉर्मली इंडिया में इसे बहुत ऑस्पिशियस माना जाता है, इसकी पूजा की जाती है इंडिया में और इसीलिए इसको से लोग घबराते हैं। बहुत सारे अंधविश्वास भी हैं इसे लेके, जैसे इसके नीचे नहीं सोना चाहिए एंड ऑल। लेकिन क्या होता है अगर ये आपकी छत पर हो जाता है, नॉर्मली आपके जहाँ पर सीलन रहती है, जहाँ गीला रहता है, टंकी के पास में, पाइप्स के बीच में आपने देखा होगा कि ये पीपल के ट्री निकल आते हैं आपके जो टंकी है उसके नीचे से ही, जैसे यहाँ पर निकला है। एक फ्रेंड ने ये क्लिप भेजा था हमें और उसी क्लिप के ऊपर मैंने ये वीडियो बनाया। मुझे लगा कि ये इस चीज़ बताना चाहिए, ये चीज़ डिस्कस करनी चाहिए कि अगर आपके यहाँ भी इस तरह से पीपल के ट्री निकल आते हैं तो उन्हें देखते ही आप निकाल दीजिए। प्लीज़ अंधविश्वास में नहीं पड़िए, आप निकाल दीजिए। अगर आपको लगता है कि इसे आ, नहीं काटना है, क्योंकि अब तो कोई ऑप्शन नहीं है, अब तो काटना ही पड़ेगा। लेकिन अगर छोटा होता तो ये वो ऐसे ही निकल आता और आप उसको रीप्लांट कर सकते थे कहीं और। तो अगर आपको ऐसे पाइप के अंदर कहीं भी पीपल के ट्री दिखते हैं तो उन्हें आप प्लीज़ हिचकिचाइए नहीं, उन्हें निकाल दीजिए, क्योंकि ये आपकी पाइप्स को तोड़ देंगे, आपकी छत को नुकसान पहुंचा सकता है। एंड आप जानते नहीं ट्री की, इस ट्री की बहुत सारी मेडिसिनल वैल्यूज़ हैं जो मैं आपसे डिस्कस करना चाहूँगी। इस ये बहुत सारी मेडिसिन्स बनाने के काम आता है। ये ब्लीडिंग के लिए बहुत अच्छा होता है। अगर किसी का पुअर एपेटाइट है उसमें बहुत हेल्प हेल्प करता है। ब्लड रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम है उसमें बहुत हेल्प करता है। अगर स्टमक पेन है तो पीपल की जो लीव्स हैं उसको गुड़ के साथ मिलाकर खाइए तो वो स्टमक पेन जो है वो ठीक हो जाता है। अस्थमा में इसका जो बार्क है वो बहुत हेल्पफुल रहता है। अस्थमा में इसके जो फ्रूट्स आते हैं वो बहुत हेल्प करते हैं। उसे जो है सेकर्ड फिग भी कहते हैं, तो वो काफ़ी इफ़ेक्टिव होते हैं आपके अस्थमा के प्रॉब्लम के लिए। स्नेक बाइट अगर हो जाती है तो आपकी peepal leaves जो हैं वो बहुत काम आती हैं। वो पॉइजन को निकालने में, उसका इफ़ेक्ट कम करने में काफ़ी हेल्पफुल होती है। स्किन डिजीज़ के लिए अगर आप पीपल की जो सॉफ्ट वाली लीव्स हैं, नई कच्ची लीव्स, वो लगाते हैं तो इचिंग और बाकी जो स्किन डिजीज़ हैं वो ठीक हो जाती हैं। उसे आप रोज़ खाइए, आपको स्किन की इश्यूज़ बहुत कम होंगे। एक्जिमा की जो इचिंग होती है वो भी रैश में जो बहुत हेल्प करता है ये। और जो इसका बार्क है, इसका तना है, उसको आप जलाकर उसकी राख को यूज़ करेंगे, वो बहुत हेल्प करती है एक्जिमा में। इसकी आप टी बना सकते हो। ये cracked हील में बहुत हेल्प करता है। इसका जो peepal leaf का एक्सट्रैक्ट होता है वो हील्स पे मिराकुलसली वर्क करता है, ब्लड प्यूरीफाई करता है ये। पीपल सीड का जो पाउडर रहता है उसको हनी के साथ अगर आप लेते हैं तो ये गैस्ट्रिक डिसऑर्डर्स को रिमूव करता है और ये बहुत हेल्प करता है आपके ब्लड को प्यूरीफाई करने में। तो अगर ब्लड प्यूरीफाइड होगा तो आपको एक्ने और स्किन की बाकी ट्रबल्स भी नहीं होगी। और एक और बहुत अच्छी चीज़ है कि ये इम्पोटेंसी में भी हेल्प करता है। इसका हाफ स्पून ऑफ पीपल के का जो फ्रूट पाउडर है वो मिल्क के साथ ती, तीन बार दिन में लेना होता है, उससे बॉडी को स्ट्रेंथ मिलती है। तो अगर आप देखें तो इसके हर चीज़ बहुत फ़ायदेमंद होती है। तो peepal tree वैसे बहुत अच्छा होता है। आप उसको अगर उग आता है बाई चांस घर में, आप उसको निकाल लीजिए और उसको ऐसे आपके किसी भी पॉट में प्लांट कर दीजिए। ये भी हमने किसी और के यहाँ से लिया था और उसे प्लांट कर दिया। अब इसको बॉन्साई बनाएंगे। इसके बॉन्साइज भी बहुत सुंदर बनते हैं। क्या करना होता है, तीन चार साल तक हम इसे ऐसे ही छोटा रख के ग्रो करेंगे और जब इसकी रूट्स ओवर ग्रो हो जाएंगी तो उन्हें काट के बॉन्साई ट्रे में हम प्लांट कर देंगे। उससे क्या है कि बॉन्साई ग्रो होता जाएगा। It's a long process, लेकिन बॉन्साई बन के बहुत सुंदर तैयार होता है। ढेर सारे आपने देखे होंगे अलग अलग तरह के बॉन्साई आते हैं और बहुत महंगे बिकते हैं ये। तो अगर आपके यहाँ पे अपने आप ही आ रहा है तो आप इस तो ट्राई कीजिए, इसे फेंकिए नहीं, यूज़ कीजिए। And thanks for watching.